जय हिंद दोस्तों, जय जवान जय किसान। हम राहुल जवान हैं BALRAM KISAN के साथ और हम हैं इस समय जिला गाजीपुर। ये गंगा से लगा हुआ क्षेत्र है। बहुत जोशीले लोग हैं और राय साहब लोग हैं यहाँ। इन्होंने कुछ कोशिश किया था दो साल पहले, लेकिन ग्राफ थोड़ा सा गड़बड़ लिया गया, उसी पे अभी चर्चा हुई। और काफ़ी आगे कुछ करने की इच्छाएं हैं, लेकिन सही मार्गदर्शन ना होने की वजह से चीज़ें गड़बड़ होती हैं और उसमें किसान का भी थोड़ा गलती होता है और जो उनको गाइडलाइन दे रहा है उसका भी थोड़ा गलती होता है। दोनों को परस्पर साथ में चलना ज़रूरी है। और आगे बढ़ते हैं, मैं आपका परिचय कराता हूँ, उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे। राय साहब प्रणाम, आपका पूरा परिचय।
प्रणाम। दिनेश मोहन राय, नाम दिनेश मोहन राय, ग्राम कनुआन, पोस्ट कनुआन,
जिला गाजीपुर,
जिला गाजीपुर, तहसील
तहसील कौन सा लगता है ये?
मोहम्मदाबाद।
मोहम्मदाबाद,
अच्छा, मोहम्मदाबाद तहसील है।
थाना भांवरकोल।
अब कहीं भी तो इसी तहसील में है फिर।
हाँ हाँ हाँ, इसी तहसील में है।
हम्म सही इसी में।
जी जी जी। नमस्ते जी, आपका परिचय?
नमस्ते। सुरेश पांडे।
पांडे जी आप यहीं पे हैं?
जी हाँ।
जय हो ब्राह्मण देवता। नमस्कार साहब।
नमस्कार, मिथिलेश राय, ग्राम पोस्ट कनुआन, थाना भांवरकोल, तहसील मोहम्मदाबाद, जिला गाजीपुर।
अच्छा, इसका मतलब मैं अवथही के बहुत नज़दीक में हूँ,
बिल्कुल बिल्कुल।
एकदम नज़दीक हैं आप, नज़दीक हैं,
हाँ,
तीन किलोमीटर।
जहाँ जाए।
प्रणाम। मेरा नाम विजय प्रकाश राय, मैं कनुआन का निवासी हूँ, जिला गाजीपुर, तहसील मोहम्मदाबाद का रहने वाला हूँ। बस।
राम राम साहब।
बोला तू बोला।
बोलो
बोला।
तो हर परिचय
हाँ आपका परिचय।
किशन राय, ग्राम कनुआन, थाना भांवरकोल, तहसील मोहम्मदाबाद, जिला गाजीपुर।
जी, आप अमर हो गए अभी हमारे साथ। <laughs> पहले अमर करते ना वो ऋषि मुनि, वो तपस्या करके, अभी आज के वीडियो के माध्यम से अमर हो जाते हैं।
बोला रविशंकर पांडे
हाँ, रविशंकर पांडे, ग्राम पोस्ट कनुआन, जिला गाजीपुर, मोहम्मदाबाद तहसील।
जी
करपात्री जी।
जी। तो अभी राय साहब आप मेरा टारगेट रहेंगे आज मेन, ठीक है? खुल के बात करनी है ताकि बाकी जनता को इसका पता लगे। अभी आपने कहा था कि व्यापारी हमारे यहाँ पे सेकंड ईयर का माल नहीं खरीदता
हाँ जी।
है, नहीं? वो इसलिए नहीं खरीदता है क्योंकि आपका केला छोटा आता है, अगले साल
दूसरे साल फसल छोटी हो जा रही है,
छोटी हो जा रही है। देखिए, ये सारा गेम साइकिल का है। एक पौधे से अनेक पौधे जब बनाते हैं तो जितनी ज़्यादा बार एक पौधे से आप पौधे बनाएंगे, उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, उत्पादन देने की क्षमता।
कम हो जाए,
आपके पास सौ रुपये हैं और सौ रुपये में आप एक गट्ठा धान कर सकते हैं और आपने पचास गट्ठे ज़मीन ले ली और रुपया सौ ही है, तो उत्पादन घटेगा कि बढ़ेगा?
घटेगा,
बस जितना कम साइकिल का पौधा होगा खेत में उतने साल ज़्यादा आपको फल देगा, जितने ज़्यादा साइकिल का पौधा होगा खेत में कम देगा।
मजबूती रहेगी उसको।
ज़्यादातर कंपनियों को ये पता है कि किसान को हर साल पौधा लगवाओ तो हमारी लैब अच्छी चलेगी। हम लोगों का विचार ये है कि किसान अच्छा रहेगा तो हमारी लैब अच्छी चलेगी।
मतलब एक बार आपको केला उगवाएं और इस केले को हमें रुपए में नहीं बेचना है, हमारा मकसद है विदेश लेके जाना। तो विदेश कब जाएगा? जब क्वालिटी बनाओगे, लोगों की निगाह हम पे पड़ेगी, लगातार क्वालिटी बनेगी तो निगाह पड़ेगी। सत्ता में आने के लिए पाँच साल मेहनत करनी पड़ती ना, तो विदेश भेजने के लिए हम लोगों को अभी से जागरूक होना पड़ेगा।
जी
हम लोग जब लगातार काम करेंगे और व्यापारियों की निगाह पड़ेगी कि यार गाजीपुर में क्वालिटी, गंगा के किनारे वाला जो क्षेत्र है, गाजीपुर से लेके वहाँ तक हम लोगों को कुशीनगर तक जागरूक करके आए हैं, सीतापुर से लेके कहाँ कहाँ, तो जब लोगों को पता चलेगा कि यूपी में क्वालिटी बन रहा है, अब सोचिए यहाँ पे कौन घुसने वाला है। फिर बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी आ जाएंगी यहाँ पे।
कुशीनगर वो इलाका तो
आप ये बताइए, आप बताइए गाँव में वहाँ की मिर्ची विदेश जा रही है, क्यों? क्या वहाँ का क्लाइमेट जोन बहुत अच्छा है?
नहीं यही है।
जागरूक हैं लोग।
जागरूक हैं लोगों ने अडॉप्ट किया तो मिर्ची एक्सपोर्ट कर रहे हैं। बनारस से लोग मटर एक्सपोर्ट कर रहे हैं दुबई, हमारे सालों के बाज़ार में नहीं खरीद रहे हैं। क्वालिटी। आप लोग यहाँ पे केला लेके आए, आप लोग जागरूक किसान हैं, तभी तो लेके आए, नहीं तो नहीं लाते। लेकिन सही ज्ञान ना होने की वजह से कुछ दूरी चल के थक गए, रास्ता ही नहीं पता चल रहा है किधर जाएं। चार चार रास्ते दिख रहे हैं हर दो किलोमीटर में, हर दो किलोमीटर पर आए साहब चार चार रास्ते दिख रहे हैं, और ऐसा लग रहा है कि ये वाला सही है कि ये सही है, और जिस रास्ते पे जा रहे हैं दो किलोमीटर जाके वो रास्ता बंद है।
बात ठीक है। ये वाला सही है।
बंद है।
जो रास्ता बता भी रहा है वो अपने फ़ायदे में बता, अच्छा हमारी रिक्शा में बैठो, हम आपको छोड़ के आएंगे वहाँ तक, तीस रुपये लगेंगे। अब कहेंगे भैया हमें तो यहीं तक का पता, आगे तुम जानो। ये दवाई बेचने वाली कंपनियों का रोल है, पौधा बेचने वाली कंपनियों का रोल है।
जी।
ढाबे पे खाना खाने से पहले कितने प्यार से बैठाता है, खाने के बाद पैसे कम पड़ जाते तो घर आता है फिर तबीयत से।
बात सही है।
क्यों पांडे जी, सही है कि नहीं है?
जी सही है।
तो हमारा मकसद है आप लोगों में जागरूकता पैदा करना। एक तो आप कम साइकिल का पौधा लीजिए।
ये पता कैसे चलेगा कि कम साइकिल का पौधा दे रहे हैं कि ज़्यादा साइकिल का पौधा दे रहे हैं, ये कैसे मालूम होगा?
हाँ।
इसका क्या टेस्ट है?
हाँ, जब आप किसी की लड़की देखने जाते हैं शादी के लिए या लड़का, तो उसकी कुंडली मांगते हैं। कुंडली, तेरी कुंडली दे भाई, गोत्र क्या है पता कर करा के जाते हैं ना।
हम्म हम्म हम्म।
वैसे हमारी भी एक कुंडली होती है, उसको बोलते हैं DBT certificate, department of biotechnology, Bharat सरकार का डिपार्टमेंट है, जो प्रमाणित करता है कि हम जो बोल रहे हैं वो सत्य है या नहीं। आपको बिल पे लिखवा के लेना है, वो प्रिंट कभी नहीं करेगा, और पक्का बिल लेना है। जो नकली होगा वो देगा ही नहीं, जेल जाएगा अगर दिया तो।
तो डीबीटी जो बोल रहे हैं, डीबीटी का आप उस पर लिख देंगे, डीबीटी में साइकिल लिखेंगे।
हाँ, लिखा जाता है, जैसे हमारा है Reva G nine, Reva G nine plus, Reva G nine double plus, तो वो पूछता है कि ये क्या है, हम लोग जो कैमरे के सामने बोल रहे हैं ये ऐसे नहीं बोल रहे, लाखों करोड़ों लोग इसको देख रहे हैं, अधिकारी देखते हैं सभी और बाकी सब देखते हैं।
मतलब वो डीबीटी जो बोल रहे हैं, department of डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का सर्टिफिकेट जो उस पर मुहर उहर लगता है क्या?
वो एक सर्टिफिकेट होता है। हाँ, पूरा मार्कशीट जैसा आता है वो।
अच्छा। हाँ।
वो आप देखने का अधिकारी हैं, आपको देखना चाहिए।
यहाँ तो अकाउंट में लोग पैसा मंगा रहे हैं, डीबीटी का सर्टिफिकेट कौन दे रहा है?
अकाउंट में पैसा तो हम भी मंगवाएंगे, हम कौन सा फ्री में पौधा देंगे।
डीबीटी का सर्टिफिकेट आप
<laughs>
चले
तो वो जो है
नहीं बैठो ना।
एक प्रामाणिकता है और ज़रूरी है। दूसरा, आप लोगों का, आप लोग बंच मैनेजमेंट नहीं करते।
बंच मैनेजमेंट पॉसिबल नहीं हो पा रहा है,
क्यों? नीचे से फल काहे नहीं तोड़ते?
पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, इतना वर्कलोड हो जा रहा है ना कि पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। जितना लोग बता रहे हैं उस हिसाब से पॉसिबल नहीं हो पा रहा है।
जी।
या तो सारा खेती बंद करके हम जो अनुभव किए हैं इसमें जो है एकदम सुबह उठिए जाइए और जो आप बता रहे हैं उस हिसाब से रोज़ कीजिए, थोड़ा बोइए, एक बीघा दो बीघा कम खेती कीजिए ताकि मजदूर के साथ अपने भी थोड़ा
जी। जी। नहीं, बंच मैनेजमेंट तो मेरा बता रहा हूँ, मेरे चार हज़ार पौधों को दो मजदूरों ने बंच मैनेजमेंट कर दिया पूरा एक दिन में।
हम्म।
फलियां तोड़ने में कितना समय लगता है?
है उसमें समय नहीं लगेगा, जो कवर उस पर पहनाया जा रहा है
कवर पहनाने में दो दिन, तीन मजदूर, चार हज़ार पौधे और दो दिन लगे मुझे। छः मजदूरी में काम हो गया मेरा।
तो वो सब देख रहे हैं ना, यहाँ कोई न बताने वाला है न समझाने वाला है, कैसे लगेगा क्या होगा, अब कैसे बंधेगा, ऊंचाई पर है, उतना ऊंचा आप टेबल लगाइए चढ़ाइए तो दिन भर चढ़ते उतरते रह जाएंगे, पचास छत्ते बांधेंगे।
हाँ, ये बात है बस। जी जी जी। जी जी जी, उसका एक सिस्टम है राय साहब चढ़ाने का,
हाँ तो नहीं है ना हम लोग के पास टेक्नोलॉजी हो, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है, सारा चीज़ बताएंगे।
वही समझाने मैं आपको यहाँ आया हूँ।
हाँ वो टेक्नोलॉजी नहीं है, उस टेक्नोलॉजी के हिसाब से आदमी काम कर पाए, समस्या यहाँ फंस जा रही है।
जी।
और दूसरा चीज़ है कि इसके साथ यदि आप धान की खेती करेंगे, हर फसल की खेती करेंगे, समय नहीं दे पाएंगे तो नुकसान होना है, प्रॉफिट होगा मिन नॉमिनल होगा।
जी जी जी। हाँ, ये तो है। जी जी जी। बिल्कुल आपकी बात सही है।
जिस हिसाब से टारगेट रखकर आदमी चल रहा है।
उसको फिर केला खेती पे विशेष ध्यान देना पड़ेगा।
हाँ दस बीघे केले की खेती कर दीजिए, आराम से आपको दस लाख रुपया बच जाएगा, मिनिमम बचेगा तो भी एकदम बच जाएगा।
जी जी जी, बिल्कुल सही बात है।
और बढ़िया से खेती कर देंगे तो बीस लाख पच्चीस लाख बच जाएगा,
बीस लाख पच्चीस लाख बच जाएगा। बाकी चीज़ों में टांग नहीं फंसा सकते आप,
लेकिन बाकी कोई काम नहीं है।
इसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा।
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट जब इस पर ध्यान देंगे और उसमें कौन सा फंजाई है, अब कीड़े भी हैं, अब कीड़े जो है सिस्टम समझना पड़ेगा।
बिल्कुल। जी।
जैसे मान लीजिए कोई कीड़ा लगा है फसल पर, तो कुछ कीड़े ऐसे हैं कि जिसको टच करेंगे तो गोलाकार हो जाता है, गोल बन जाते हैं।
जी। जी।
कुछ कीड़े ऐसे हैं जो सीधा ऐसे राउंड करते हैं, तो उन लोगों का अलग अलग दवा है,
मिट्टी का स्प्रे,
अलग अलग दवा है।
अलग अलग दवा डालो ही मत आप, खाली मिट्टी का स्प्रे करवा रहे हैं हम पिछले आठ साल से।
मिट्टी का तो वही बोलते खुदाई करके नीचे से हाँ गड्ढा खोदिए, खोद करके मिट्टी लगा करके।
एक बार गड्ढा खोदना है बस जीवन में, और उसकी सिर्फ मिट्टी ले लीजिए पच्चीस किलो मिट्टी, उसके अंदर दो सौ ग्राम आप सुक्रोज डाल दीजिए, घोलिए, छत्तीस घंटा छोड़ दीजिए, उसके बाद खेत में जाइए, छान के स्प्रे कीजिए बस।
हाँ। हम्म। हम्म।
ज़बरदस्त रिजल्ट है उसका।
वो नहीं बताए थे मिट्टी वाला सुक्रोज वाला भी बताए थे कि दो सौ लीटर पानी में लेकर के और आठ दस फुट नीचे गहरा।
जी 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 जी। नहीं नहीं नहीं, पाँच फीट, मात्र पाँच फीट का गड्ढा और ऊपर से नीचे तक का मिट्टी आपने छीलना है, पच्चीस तीस किलोमीटर।
अच्छा। हम्म।
दुनिया की किसी भी फसल पे किसी भी अवस्था में आप स्प्रे कीजिए, ये करेगा क्या? कीटनाशक, फंगीसाइड,
अच्छा।
हाँ, उसके बाद आपका,
तो छींटे में प्रॉब्लम हुई, पानी में घोल दो, ड्रम में डाल दो और सुक्रोज डाल दो और ओकरा बाद मिल जाई, छान लीजिए उसको।
हम्म। अच्छा। हम्म।
छानने के बाद चूँकि छींटने में फंसेगा इसलिए तो छान करके फिर लीजिए, छान लीजिए और छान करके उसको छीटिए, काम करेगा उतना ही।
हाँ तो छनता है वो, कुछ नहीं है, कपड़ा रख के बड़े आराम से छन जाता है। कीटनाशक का काम करता है, फंगीसाइड का काम करता है, वायरस आलू का और इस तरीके के वायरस पे काम करता है।
कई चीज़ पर काम करेगा। मूसक
और न्यूट्रिशन मैनेजमेंट, आप जितना भी दुकान पर से ये चिली टेडर ये सब चीज़ें लाते हैं, किसी की ज़रूरत नहीं, खाली एक मिट्टी का स्प्रे, और नीचे से नहीं, ऊपर से नीचे, ज़मीन की सतह पे गड्ढा
पाँच फीट नीचे से मिट्टी निकालना है। हाँ।
केवल ऊपर का हटा दीजिए
खोदा था ना,
गड्ढा हाँ चारों तरफ़ से
और गोलाकार खोद करके
हाँ, ऊपर से नीचे तक,
चारों तरफ़ से हाँ।
छिलका छिलका कुआँ टाइप का खोद
ऊपर से नीचे तक का मिट्टी, हर दो इंच की मिट्टी में कुछ ना कुछ
हाँ।
इतना दूर खोद
जादू है।
अच्छा अच्छा।
करके हटा दीजिए और ऊपर से खोदना शुरू कीजिए, थोड़ा सा ऊपर वाली कड़ी मिट्टी हटा करके और छिलका टाइप का चारों तरफ से खोदिए
हाँ। हाँ।
और खोद करके निकाल।
निकाल।
पाँच फीट का गड्ढा बना लीजिए आप खेत में, जैसे हम टॉयलेट का बनाते हैं।
हम्म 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 हाँ हाँ।
अब मिट्टी बाहर निकल गई, अब आप अंदर चले गए, आपने चारों दीवारों को ऊपर से नीचे तक छीलना है।
हम्म। हम्म।
कितना छीलना है? पच्चीस किलो, पच्चीस तीस किलो लेकर के दो सौ लीटर पानी में डाल दीजिए।
पच्चीस किलो बस हो जाए। हाँ।
अब उसके अंदर आपने दो सौ ग्राम सुक्रोज डाल दिया और इसको आप रखिए।
अच्छा। हाँ।
कितना रखना है आपने इसको? छत्तीस घंटे।
अच्छा।
फिर डंडे से चलाइए, दस पाँच मिनट छोड़ दीजिए तो मिट्टी पूरी नीचे बैठ जाएगी। ऊपर का जो चाय जैसा पानी है, कपड़ा लगा के छान के हल्के से नोजल को मुश्किल से बहुत मामूली
हाँ हाँ पानी हम्म हम्म।
वो ले एक और आता है दवा, इसको इसके लिए
सा ढीला करके स्प्रे कीजिए, देखो गजब।
हम्म।
बहुत
कीटनाशक का मतलब फंगिसाइड सब।
ये हर हर फसल पर काम करेंगे।
सब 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 दुनिया की हर फसल पे आप करो, अभी दो दिन में तीन दिन में रिजल्ट आ जाएगा।
हम्म।
एक और करना है आपने, तीन स्प्रे मिट्टी के करने हैं एक महीने में अगर हो सके, या दो करने हैं।
अच्छा। हाँ हाँ।
एक स्प्रे आपने लेना है पंद्रह लीटर पानी, चालीस ग्राम साधारण नमक मोटा वाला, और उसके अंदर तीस ग्राम सेंधा नमक जो हम व्रत में खाते हैं, और बीस ग्राम फिटकरी, एक स्प्रे इसका कर दो, देखो फिर क्या होता है जादू।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म। अच्छा।
राय साहब, दुकान पर जाने की ज़रूरत ही नहीं है आप लोगों को,
इसको लिखो, नोट कर लो।
हम्म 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 हम्म।
ज़बरदस्ती हमें कंपनियां दुकानों पे भेज रही हैं, उनको चलना है,
अरे बहुत
ये नुकसान भी नहीं करेगा।
कोई नुकसान नहीं है, कोई जहर की ज़रूरत नहीं है।
बहुत महँगा महँगा हमनी के जहर ले आके छींटते हैं।
आप करके देखो, यहीं पता चल जाएगा। ऐसा हो जाएगा जब पेंट कर दिया हो फसलों पे काला कलर का, ब्लैक एकदम हरा,
हम्म।
देखो टिंकू, उसको लिख लो सब।
झमाझम सब लिखवा देंगे हम आपको, और ये वीडियो भी आएगी आपकी यूट्यूब पे, तो सब आपका जो है ज़बरदस्त काम करेगा।
अच्छा अच्छा अच्छा।
कोई भी रासायनिक खाद आप दे रहे हैं उसको डायरेक्ट मत दीजिए,
हम्म।
अच्छा।
आप रासायनिक खाद जो दे रहे हैं उसको आधी करा लो, चार बोरी डीएपी देना है तो दो बोरी कर लो, और उसको तीन गुना गोबर की सड़ी हुई खाद अपनी, गोबर की खाद ना हो तो मिट्टी मिला करके थोड़ा सा नमी छिटक करके और पॉलीथीन से ढक दो इसको, मतलब हवा भट्टी टाइप का लगा दो, हवा ना जाए अंदर बाहर।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और आठ दिन के बाद इसको निकाल करके बोरियों में भर लो, डेढ़ महीने तक आपको जब आवश्यकता हो खेत में दो।
हम्म।
भयंकर परिणाम है इसके।
हम्म।
आज ही भोजन दोगे आज ही भोजन उठाएगा। दूसरा, ये पच्चीस किलो ये कितना हो गया, एक कुंटल हो गया अभी।
हम्म।
आपका पैसा बचा, आपकी ज़मीन बची। आपकी ज़मीन में जाके भी फिक्स नहीं होगा, पहले अस्सी परसेंट फिक्स होता था, अभी एक परसेंट फिक्स नहीं होगा। और तो अगले साल इसको आधा कर दो, तीसरे साल भूल जाओ खाद को, खुद ही भूल जाओगे ऑटोमेटिक।
अच्छा।
और जब मिट्टी का कार्बन एक से ऊपर हो जाएगा, आपका लगभग एक आ जाएगा, तो कीड़ा नहीं लगेगा, फंगस नहीं लगेगा।
वो कार्बन
कुदरत मजबूत आदमी को बीमारी होती है क्या?
ये दवा पड़ने से कीड़ा
कभी नहीं, कभी नहीं।
हम मजबूत हैं शारीरिक रूप से, हम बीमारी नहीं होते कभी भी, बस गला बैठ जाता है इतना होता है बस, और ज़्यादा नहीं।
हम्म।
तो वैसे आपकी फसलें हैं, जब एक से ऊपर कार्बन चला जाएगा एक डेढ़, तो आपको स्प्रे भी एक ही करना पड़ेगा बड़े मुश्किल से, चाहे नमक का मार देना है मिट्टी का।
हम्म हम्म हम्म।
ये तो गोबर का खाद और यूरिया यूरिया जो है और मान लीजिए सल्फर है, जिंक है, हर चीज़ मिला करके आदमी ढक दे और ढक करके पंद्रह बीस दिन बोल रहे हैं ना, आठ दिन आठ दिन के बाद जो है उसका छिड़काव कर।
जी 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 जी। आठ दिन। यूरिया नहीं उसमें रखना है, यूरिया को अलग से मिलाना है मिट्टी में, वो पानी छोड़ता है, नहीं तो यूरिया लपा लप मतलब हलवा जैसा बना देगा उसको।
अच्छा। अच्छा तो ये
यूरिया को छोड़ दो, बाकी सबको मिला सकते हैं। इसमें जिंक नहीं मिलाना है डीएपी के साथ, कैल्शियम नाइट्रेट को नहीं मिलाना है, वो अलग अलग कर दो ना उनको पाँच पाँच किलो में।
अलग अलग।
पाँच किलो कैल्शियम नाइट्रेट डालना है तो साले को पंद्रह किलो गोबर के खाद में अलग अलग ढेरी बना दो इधर पे, यहाँ पे जिंक बना दो, और बाकी फस सब चीज़ें मिला लो, सल्फर वल्फर मैग्नीशियम सब एक साथ, और बाद में एक साथ मिला करके दो, सब एक साथ मिला करके दो।
हम्म। हम्म। और डी और डी ए पी वगैरह।
सूत्र यही रहेगा, तीन गुना सड़े हुए गोबर की खाद या फिर खेत की मिट्टी।
हम्म।
यूरिया में सिर्फ मिट्टी मिला लेना, क्योंकि वो पानी थोड़ा ज़्यादा छोड़ता है, जहर बाहर रह जाएगा।
हम्म। तो मिट्टी कैसी मिट्टी?
आपके खेत की मिट्टी सूखा,
मैंने सूखा कि गीला?
ऊपर वाली मिट्टी,
सूखा मिट्टी।
हम्म, हाँ ऊपर वाली ले लो या नीचे वाली ले लो, सूखी होनी चाहिए।
ऊपर वाली मिट्टी लेवल।
तो मिट्टी मिट्टी में तो छिड़काव कर ही रहे हैं
अच्छा।
नहीं,
यूरिया का।
एयर टाइट करके रखना है, खेत में एयर टाइट थोड़ी रहेगा, खेत में तो खुला रहता है, तो फिक्सेशन होगा।
खुला रहता है। हम्म।
तो मिट्टी में मिलेगा तो मिट्टी तो ऐसे स्प्रे करेंगे तो यूरिया अलग हो जाएगा, मिट्टी अलग हो जाएगी।
नहीं समझे आप? यूरिया को पचास किलो यूरिया डालना है, पच्चीस किलो यूरिया ले लो, पच्चीस किलो मिट्टी मिला लो सूखी, वापस से बोरी में बंद करके रख दो, चौबीस घंटे बाद खेत में जाके छींट दो।
पचास किलो।
खर्चा कम हो गया।
तो छींटना स्प्रे करना इसका
अब वो पच्चीस किलो छीटना है, पच्चीस किलो जो मिट्टी है,
हाँ यहीं से छींटना स्प्रे करना।
नीचे ज़मीन पे ना।
हाँ।
पच्चीस किलो जो मिट्टी है, डायरेक्ट खेत में खाद जाके छींटो मत।
हम्म
ये अस्सी परसेंट ज़मीन में फिक्स होता है और कभी नहीं जाता। तो यही आपकी ज़मीनों को ख़राब कर रहा है, जिसे हम बोलते हैं chemical chemical chemical.
हम्म हम्म
Chemical की बॉन्डिंग तोड़ दो, हो गया ना काम। हम आपके घर आए, आप हमें कच्चे उड़द खिलाएंगे तो कैसे होगा?
वो एक दिन पर आ रहा था वो वो ऑर्गेनिक काम करते करते ये गोबर वाला जो बता रहे हैं
हम्म हम्म
जी,
इसमें वो एक दिन आ रहा था।
आप धीरे धीरे ऑर्गेनिक पे आ जाओगे दो से तीन साल में, और पैसा बचेगा पहले ही साल से आपका।
हम्म। गोबर डाल ही नहीं रहे हैं हम लोग, बस वही ट्रैक्टर के ट्रैक्टर खाद ला रहे हैं, केमिकल सब डाई यूरिया सब फेंक रहे हैं।
तो तभी तो गड़बड़ हो रहा है ज़मीनों का।
गोबर देखिए यहाँ पे बहुत सारा है, यहीं पे रह जा रहा है, नहीं जा पा रहा है।
पहले इसको डालो और इस तरीके से दो आप।
हम्म हम्म।
एक मजदूर तो फालतू लगेगा, लेकिन रुपए भी तो बच गए। दो बोरी के छब्बीस सौ रुपये बचे,
बात तो सही है।
बच गया।
डीएपी के छब्बीस सौ बचे।
हाँ हाँ हाँ।
चार बोरी ला रहे थे, दो लाए, उतने का एक बोरी का मजदूर पकड़ लाओ साला।
हाँ।
तेरह सौ रुपये में तीन मजदूर आ जाएंगे, चार। उनको बोलो गड़बड़ाओ भाई, इसको करो, रसड़ू फ्री बना दो, ट्राली भर के कट्टों में भर के रख दो कोने में।
हम्म
दो महीने काम करता है, डेढ़ दो महीने, ज़बरदस्त।
हम्म।
इधर फेंकोगे उधर रिजल्ट है। इधर आना पड़ेगा हम लोगों को। मुझे कुछ मिला क्या गोबर बेच के आपको बता के मिट्टी के स्प्रे से?
नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं।
मकसद है जागरूक करना लोगों को।
यही छोड़ते जा रहे हैं ना लोग।
केला खेती में ग्राफ आप अच्छा लीजिए, जिग जैग में लीजिए
हम्म
ये तो फसल ये जो बता रहे हैं ये तो हर फसल में काम करेगा।
उसको जी। ये गेहूं, धान, गन्ना, चना, मटर, किसी दुनिया की किसी फसल में ज़बरदस्त रिजल्ट आए हैं लोगों के इस बार धान पे मिट्टी के स्प्रे और रेसिड्यू फ्री खाद।
हम्म हम्म।
हम्म।
ये जहर मुक्त हो जाता है। इसमें से जो अपशिष्ट पदार्थ हैं जो मनुष्य और धरती को नुकसान देंगे, वो बाहर आठ दिन में बॉन्डिंग टूट जाती है उनकी।
अच्छा अच्छा।
अच्छा लोग बताते हैं डीएपी के साथ जिंक नहीं देना चाहिए।
बिल्कुल नहीं देना चाहिए। चिलेटेड दे सकते हैं आप,
डीएपी के साथ जिंक कभी नहीं देना चाहिए।
चिलेटेड दे सकते
चिलेटेड दे सकते हैं, वैसा वाला नहीं दे सकते।
वैसे
बॉन्डिंग जब टूटेगी दोनों की, तो दोनों से जो केमिकल बन बनाया है जिस केमिकल में, वो एक दूसरे के साथ रिएक्शन करते हैं, वो गड़बड़ है
वैसे फास्फेटिक खाद के साथ जिंक बना लो करते हैं लेकिन जिलेटेड जो बता रहे हैं जिलेटेड के साथ जिलेटेड जो है
जी। चिलेटेड, हाँ, घुलनशील।
हम्म।
चिलेटेड में दे दे रहे हैं लोग यहाँ की नहीं डालिए कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन अगर आपने खेत में अच्छे से काम किया जैसे हम लोग बताते हैं, तो आपको ये जिंक विंक की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बड़े सिंपल साधारण खेती हो जाएगी।
एक एकड़ में कितना गोबर का खाद पड़ेगा?
अब आपके जितने खाद लगते हैं फसल के ऊपर डिपेंड करते हैं।
तीन गुना जैसे एक बोरी डाले के बाद डीएपी तो तीन
नहीं उसका कुछ सीमा होता है ना, कितना लगभग?
एक खेत की तैयारी में कम से कम आपको पाँच ट्राली गोबर की खाद चाहिए,
गुना तीन।
अच्छा।
ढाई सौ से तीन सौ कुंटल।
हाँ।
और उसके अंदर आपको एक दस कुंटल जिप्सम चाहिए एक एकड़ में, पचास किलो समुद्री नमक, पचास किलो एक एक कुंटल सरसों की खली, तीस से चालीस किलो गेरू,
अच्छा। हम्म हम्म
तीस चालीस किलो बिना बुझा चूना, ये सब बिखेर करके दो किलो तीन किलो सेंधा नमक, फिटकरी दो किलो, ये सब चीज़ें बिखेर करके खेत की तैयारी करो।
हम्म। हम्म।
और फिर इसमें नौ तरह की फसलें बो मार्च में, तीन दलहन, तीन तिलहन और तीन आटे वाली, अन्न वाली।
हम्म। हम्म।
और ये जब पैंतालीस दिन की हो जाए तो इनकी जुताई कर दो।
हम्म।
बस राय साहब हो गई खेती, इसी में कहानी ख़त्म।
कुछ डालना नहीं पड़ेगा।
काहे ज़रूरत पड़ेगी, अब सब हो गया पूरा।
ये जो
उसके बाद आपने जो है और बैलेंस पानी देना है।
हम्म।
क्लाइमेट कंट्रोल करना सीखो आप लोग, चारों तरफ से गन्ना घास लगाइए, पंद्रह बीस फुट ऊंची होती है।
अच्छा।
पड़ोस वाला अपने खेत में हर्बिसाइड मारे या कीटनाशक मारे आप
नहीं तो गन्ना घास लगाने में दिक्कत है ना, जैसे हम लोग घेरते हैं उसको, घेरबंदी करते हैं वो करंट वाले से।
जी, तो अंदर लगाइए दो फीट।
हाँ, दो फीट अंदर लगाना पड़ेगा।
हाँ, और वहाँ तक के बाउंड्री तक के पत्ते आप दराती लेंगे ना, ऐसे कर देंगे एक बार उल्टी दराती करके ऊपर की तरफ, हम लोग वही करते हैं।
हाँ। अच्छा।
तो गन्ना घास एक तरफ खड़ी रहेगी, बाउंड्री एक तरफ है।
हाँ, अब ये करना पड़ेगा थोड़ा सा जगह लेना पड़ेगा।
ज़रूरी है वो क्लाइमेट कंट्रोल के लिए।
काहे कि बाहर का।
आप अपने खेत में अगर कीटनाशक मार रहे हैं तो मेरे खेत में आएगा ही नहीं, खुशी से मारो।
हम्म।
आपके खेत के कीड़े भी उड़ के मेरे खेत में आने वाले नहीं हैं, आएंगे तो सब बाजरे पर रह जाएंगे।
हम्म, काहे कि बाहर वाला जो केला होता है ना, जो किनारे वाले हैं, वो छोटा छोटा हो जा रहा है, उसमें धूप लग रही है, हवा लग रही है।
हाँ, क्लाइमेट जो है, आप क्लाइमेट कंट्रोल नहीं कर पा रहे उसके लिए।
हम्म।
जिस तरीके का वातावरण केले को चाहिए, हमने केला तो लगा लिया लेकिन वातावरण हम नहीं दे पाए।
हम्म। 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 हम्म।
जी साहब प्रणाम।
हम्म,
हम वातावरण नहीं दे पाए,
असली किसान
बात सही है।
टाइम टेबल फिक्स
ये समस्या है। वातावरण देना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, वातावरण देना पड़ेगा वो। नहीं, जैसे कि वो जो किनारे वाली वो लाइन है, उसको केला घन लगा दे तो।
जी, वो भी अच्छा है।
हाँ, घन उसमें मान लीजिए कि ये नहीं।
तीन तीन फीट पे, तीन तीन फीट पे, दो नहीं,
हाँ, तीन तीन फीट पे, दो दो फीट पे लगा दिए कि जैसे उसको काटना नहीं है, उसमें से फल नहीं लेंगे।
नहीं नहीं लेंगे, नहीं नहीं छोटा नहीं आएगा, बड़ा ही आएगा।
हाँ, तो छोटा होगा जो होगा। अच्छा, उसका भी बड़ा ही है।
न्यूट्रिशन मैनेजमेंट अलग से होता है उनका, हम कर नहीं पाते बस।
अच्छा। हम्म, वो नज़दीक लगा दिए, किनारे वाले पूरा।
हाँ, तीन तीन फीट पे। हम्म, तो अभी क्लाइमेट कंट्रोल हो जाएगा, एकदम झप हो जाएगा।
हाँ, वो घन उसको कटाई उटाई नहीं करेंगे, उसको छोड़ देंगे, जितना फैल रहा है फैलने दीजिए, वो अच्छा रहेगा ना, गन्ना फल अच्छा ही रहेगा।
हम्म हम्म, वो भी अच्छा है, वो भी अच्छा है, फल देगा।
हम्म, मैं यही सोच रहे हैं कि किनारे वाले जो है उसको घन कर दे।
हाँ, वो डबल हम यही बता रहे हैं अभी, तीन फीट पे किनारे वाला और बीच में गैप दो।
हाँ।
अच्छा,
हाँ, बीच में गैप देना चाहिए, छः बाई छः पर कर देते हैं।
नहीं नहीं नहीं, पाँच बाई आठ, कम से कम छः सात आठ साल केला कटोगे आप उसमें।
हाँ, पाँच बाई आठ।
अच्छा, पाँच बाई आठ कर देंगे तो कितना केला आएगा एक एकड़ में?
अच्छा,
एक एकड़ में आएगा, अंदर ग्यारह सौ पौधा आएगा और बाउंड्री लाइन से लाइन पाँच, पौधे से पौधा आठ फीट, जिग जैक,
सभी लाइन पाँच बाई आठ रहेगी। अच्छा, ठीक है।
जिग जैग मतलब बीच बीच में।
आमने सामने नहीं आएगा।
पाँच बाई पाँच बाई आठ एक लाइन हो गई।
हम्म, पाँच बाई आठ,
और दूसरी वाली? दूसरे वाली भी पाँच बाई लाइन।
पाँच पाँच फीट पे लाइनें बना ली, आठ आठ फीट पे पौधा लगा दिया, बस हो गया पाँच बाई आठ।
हाँ हाँ। अच्छा।
छः बाई छः कैसे होता है?
छः बाई छः तो दोनों चारों तरफ से छः बाई छः हो गया ना, इधर से भी छः बाई छः हो गया, इधर से भी छः बाई छः हो गया।
हाँ, तो इधर से पाँच और इधर से आठ,
अच्छा, ये एक साइड से पाँच, एक साइड से आठ।
तो ये हो गया पाँच बाई आठ।
हाँ।
ये लगेगा बेड पे, मिट्टी लगेगी नहीं, बस।
अच्छा, बेड पे। अच्छा।
बेड पे।
तो बेड मतलब इसको बेड बनाना पड़ेगा ऊंचा।
चार से छः इंच का बस इतना,
अच्छा, ये गाड़ी से खिंचवा देंगे बेड, उसी पे लगेगा ना।
बस उसी पर लगेगा।
हम्म।
भयंकर परिणाम है।
हम्म।
एक तरफ पानी दो, एक तरफ मत दो। अगली बार इधर दो, इधर नहीं देना।
अच्छा, एक साइड से इधर पानी चला दिए, इधर नहीं देंगे ना।
हम्म
अगली बार इधर चलेगा, इधर नहीं चलेगा।
बस
हम्म। इस साल इसी तरह अगली साल खेती करेंगे यहाँ।
उसका कारण ये है कि आपकी जड़ों को उसी दिन भोजन पानी मिलेगा, दोनों हवा, वरना तो पाँच दिन हवा के लिए तरसना पड़ता है पौधे को फ्लैट में पानी देने से।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसकी जड़ों को हवा भी तो चाहिए भोजन उठाने के लिए, और हवा मिलती है पाँच दिन के बाद जब वापसा कंडीशन खेत में बन जाती है।
हम्म।
तो अगर आपने वापसा कंडीशन रेगुलर बनाए रखी तो पौधा रुकेगा ही नहीं आपका, तो बारह महीने में फसल आ जाएगी बजाय उसके सोलह महीने के।
हम्म। नहीं नहीं, वो तो चलेगा। हम्म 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 हम्म।
हम्म ठीक।
हम लोग के यहाँ ज़्यादा दिन पे आ रहा है, चौदह महीने पे आ रहे हैं।
गलत है।
हम्म।
बारह से तेरह आपके यहाँ तो बारह महीने में कट जाना चाहिए जो आपका क्लाइमेट है।
हाँ।
अभी आप यहाँ पे टी शर्ट में बैठे हो, मेरे यहाँ बिजनौर में लोग ठंड से मर रहे हैं, आज ही बुरी हालत है ठंडी में इस समय पे, अलाव जला के बैठे हैं लोग।
हम्म। बात सही है। नहीं, हम लोग के तरफ जो ये चलता है, गर्म हवा चलती है, उस समय पौधा बहुत वो हो जाता है।
हाँ, तो क्लाइमेट कंट्रोल, गन्ना घास या वो झप वाला पौधा, बस बस बस
हाँ, वही वही झप वाला जो अंदर तक जाके पौधे के बढ़ने दो तीन महीने तक एकदम रोक देता है वो।
बस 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 वही आपका एक
हम्म, जुलाई से लेके आ, पूरा जून तक, तीन महीने में पूरा उसको हिला देता है।
वही उपाय है आपका।
ऊपर से पत्ते सूखने लगते हैं उसके।
हाँ हाँ, वो सूखेंगे, भोजन उठाएगा नहीं, जड़ें स्ट्रेस में आएंगी।
हाँ। हम्म। हाँ, जब बारिश होता है तब चलता है फिर पौधा।
जी, पौधे को क्लाइमेट चाहिए अपने मौसम पसंद का।
हाँ। क्लाइमेट चाहिए।
चलो अभी प्लाट पे चलते हैं।
हम्म।
राम राम।
राम राम।
राम राम।
राम राम राय साहब।
राम राम भाई।